नवश्कार, आज हम लोग डिसकस करेंगे ECG के बारे में ECG यानि इलेक्ट्रो कार्डियोग्राम जिसे हम EKG भी कहते हैं इस EKG के बारे में जानना जरूरी है कि ये एक ऐसा टेस्ट है जो कि हमारे हाट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी की मदद से हाट में होने वाली प्रॉब्लम्स के बारे में जानकारी दे देता है तो इसे हम एक पेपर पर ट्रेस करते हैं और ये हावारे हाट के मस्कुलर एक्टिविटीज के बारे में बहतर जानकारी दे सकता है इसलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं इसे समझने की कोशिश करते हैं 12 लीड का क्या concept है तो इस standard जो 12 लीड होते हैं वो heart की electrical activities को body surface पर चेक करते हैं और इसकी मदद से हम बहतर representation बना सकते हैं जिसमें 6 pre-cardial leads होते हैं और 6 limb leads होते हैं तो इसके बारे में यहाँ पर हम देख सकते हैं प्री-cardial are chest leads यहाँ पर देखें वी 1, वी 2, वी 3, वी 4, वी 5, वी 6 यहाँ पर दिये गया है आप देखेंगे वी 1 और वी 2 यह 4th intercostal space में इनको लगाया जाता है इस turnum के दोनों ही side में इसके बाद आप देख रहे हैं 4, 5, 6 यह 5th intercostal space में रखे गए हैं इसमें आप देखेंगे यह mid clavicular line के along V4 की position है जबकि V6 की position आप देखेंगे mid axillary line पर है और V5 की जो position है वो anterior axillary line पर है तो आप इस तरीके से precordial archist lead की positions को आप देख सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि ECG में ideal standard जो तरीका है उसमें 12 leads होने चाहिए 6 precordial leads होते हैं और 6 limb leads होते हैं तो उसके बारे में भी देखना यहाँ पर जरूरी है यहाँ पर limb leads के बारे में दिखाया गया है हम देख सकते हैं bipolar limb leads और unipolar limb leads दो concept है यहाँ पर bipolar limb leads है उसमें lead 1, lead 2 और lead 3 होते हैं यहाँ पर दिखाया गया है कि lead 1 के जो recording होगी वो कैसी दिखती होगी तो यहाँ पर देखे P wave Q RS जो complex है उसका orientation कैसा दिखता होगा यहाँ R waves दिखती है और यह T waves है यहाँ पर आप देखे P Q दिखेगा यहाँ देखे R और यहाँ पर देखे यह है T तो इस तरीके से आप देखेंगे limb leads 3 में P, Q, R और T के बारे में यहाँ पर दिखाया गया है एक और image के माध्यम से हम लोग यहाँ पर limb leads के बारे में देख सकते हैं lead 1 है जिसका यहाँ positive terminal है यह negative terminal है इसको अभी मैं एक equation के माध्यम से prove भी करने की कोशिश करूँगा आप यहाँ पर देखें इसे lead 2 में देखेंगे आप तो lead 2 के बारे में दिखाया गया है जो left limb या left foot जिसे कहते हैं यहाँ पर देखें दोनों ही lead 3 और lead 2 lead 3 और lead 2 दोनों का positive terminal यहाँ पर है और इनका negative terminal उपर की ओर जा रहा है आप इधर देख सकते हैं इसके अलावा आप देखें यहाँ पर positive terminal नीचे की ओर है negative terminal यहाँ पर जा रहा है और lead 1 में left arm से right arm की ओर positive 2 negative terminal दिखाया गया है यहाँ पर देखना बहत पुर्ण है कि किस तरीके से electrical activities को different leads देखती है तो यहाँ पर heart की activities को अलग-अलग leads कैसे watch करती है उनको यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया गया है आप देखें lead 1 इस orientation से देखने का प्रयास करता है lead 2 जो कि आप देख रहे हैं नीचे की ओर से किस तरीके से देखने का प्रयास करता है lead 3 इस direction से उसे देखने का प्रयास करता है वही पर आप देखेंगे avr, avl और avf यह अलग-अलग orientation से limb leads, electrical activities को देखने का प्रयास करती है यहाँ पर हाला कि जो बाते लिखी गए हो चैनीज language में है लेकिन आप उसको यहाँ पर देखें avr, avl और avf आप इसे तो देख सकते हैं न यहाँ पर देखें यह किस angle से देख रहे हैं उस बात को यहाँ पर दर्शाय जा सकता है यहाँ पर आप जो bipolar limb leads हैं, lead 1, lead 2 और lead 3 उसे आप देख सकते हैं यहाँ पर एक concept यह कहता है कि waves जब आगे की और बढ़ रहे हैं तो उसके सामने पढ़ने वाले जो electrical activities को जो watch करने वाले जो ECG के leads होते हैं उनमें आगे की और जो होंगे उनमें positive waves बनेंगे और जो पीछे की और होते हैं उनमें negative waves बनती हैं तो यही वज़ा है कि आप AVR में देखें opposite waves देख रहे हैं जबकि third यहाँ पर देखें जो proper हम देख रहे हैं AVF, limb lead two, यहाँ AVR और यहाँ पर lead one इन सभी में हम देख रहे हैं positive तरीके से इसमें waves बन रही हैं इसका amplitude भी बदलते रहते हैं लेकिन आपको यह concept याद रखना है कि wave आगे क्यों बढ़ रहे हैं इसलिए AVR में जो waves का orientation है वो opposite to यहाँ पर देखें आप जो इस side में जो waves है उसके just opposite है AVR में तो चलिए one by one जितनी भी चीज़ों को हम लोगों ने discuss किया है उसको एक बार फिर से recall कर लेते हैं हमारे पास 12 total leads होती हैं जिसमें 6 precardial, 6 limb leads जिसमें मैंने आपको बताया था bipolar और unipolar 3 unipolar और 3 bipolar, bipolar और unipolar का concept आपको समझना जरूरी है यहाँ पर unipolar में क्या होता है एक arm इसका इस यहाँ पर थोड़ा से इसको समझ लें avr इसमें avr का मतलब क्या होगा इसमें augmented vector r यह unipolar का आप समझ लें इसी तरीके से यह पूरी तरीके से इसे explain किया जाता है किस पार्ट में है तो यहाँ पर देखें आप avl यह क्या है augmented vector left यह है right और यह foot तो यहाँ पर देखें augmented vector foot तो यह avr, avl और avf यह तीन unipolar leads होते हैं और तीन bipolar इसमें polarity का difference आपको clearly नजर आता है इसलिए से three bipolar कहते हैं one two or three यहाँ पर समझ लें यह जो one two six जो pericardial जिसके बारे में बताया था यह भी unipolar ही होते हैं और इसका भी concept यही कहता है कि यह unipolar limb leads हैं जिन्हें हम precordial या जिसमें हम number इसे हम mention करते हैं one two three four five और six के द्वारा वो unipolar limb leads हैं जबकि यहाँ पर teen unipolar और bipolar हैं इनकी locations को जब हम समझते हैं तो जो precordial limb leads हैं इसके बारे में आपको बता चुका हूँ कि fourth intercostal space में v1 v2 को लगाते हैं जबकि v3 v4 v5 6 इसके location को जब यहाँ दर्शाय जाता है तो आप ज़ादा तो पर ध्यान देते हैं v4 के बारे में जो mid clevacular line पर fifth intercostal space में लगाया जाएगा v5 यह anterior axillary line पर लगाई जाती है v6 जो की mid axillary line पर लगाई जाती है इनको ज़ादा सावधानी के साथ mention किया जाता है और v2 और v4 के बीच में v3 को रखा जाता है यह यहाँ पर एक समझने वाला concept है precordial limb leads के बारे में augmented limb leads electrical potential में होने वाले changes को frontal plane में चेक करते हैं तो इसलिए augmented जो लीट्स हैं avr, avf और avl जिसको हम represent करते हैं यह frontal plane में होने वाले changes के बारे में बताते हैं तो इसमें आपको पता होना चाहिए avr, augmented vector, right arm, avl, augmented vector, left arm, avf, augmented vector, avf में क्या है? foot है तो इसमें left leg को ही हम दर्शाते हैं यह concept हमें समझ में आना चाहिए अब हम बात करेंगे इसके बाद ethnoven triangle के बारे में इन्थोven triangle यहाँ पर देखें यह एक imaginary triangle है जो कि three limb lids की बदत से एक imagine की गई triangle है इसमें जो imagination किया गया था वो imagination दोनों ही shoulder और pubis को imagine करते हुए बनाया गया था हलाकि इसे आप real observation में ऐसे भी समझ सकते हैं इन्थोven triangle को इस तरीके से भी आप imagine कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया था नीचे की और positive potential होता है आप देखें यहाँ पर यह positive potential दोनों ही direction में जा रही है और यहाँ पर limb lead one के लिए जब आप सोचते हैं तो positive potential यहाँ पर होगा और negative potential इस direction में दर्शाई गई है इस इन्थोven triangle की खास बात यह है कि यह inverted equilateral triangle के shape की होती है जिसमें heart इसके center में होता है और अगर इन सभी के voltage का summation किया जाए तो यहाँ पर zero potential प्राप्थ होता है तो आप देखेंगे heart इस inverted equilateral triangle के center में रखा गया है और अगर इन सभी limb leads के voltages का sum किया जाए तो हमें resultant zero प्राप्थ होता है यहाँ पर हम inthoven triangle को देख सकते हैं और heart इसके center में है जब इन सभी limb leads को एक दूसरे के साथ मिला दिया जाए तो आप देखेंगे ना one है यहाँ पर two को आप shift करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा three को जब आप यहीं पर रखेंगे तो ultimately यह सभी के सभी heart के center पर पहुँचेंगे और इनका जो overall resultant जो potential होगा वह zero होगा आप यहाँ पर देखें lead one का zero degree angle पे lead two 60 degree angle पे और lead three 120 degree पर इसके बारे में जानकारी देते हैं तो यह axial reference system के according जो मिलने वाली activities की जानकारी है वो कुछ इस तरीके से हमें पता चलती है तो चलिए अब तक discuss किये गए points को एक बार फिर से recall कर लेते हैं right arm left arm left foot अब इसको अगर हम मिला देते हैं तो किस तरीके से हमें activities के बारे में पता लगेगा उसको हम देखेंगे तो जो मैंने आपको concept बताया है वोन ही सारी चीज़ों को यहाँ पर हम follow करते गए इधर से आप देखें किस तरीके से दिखाया है मैंने यहाँ पर plus और minus इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने समझा है सहर एक limb lead को हम explain कर सकते हैं 1,2,3 आप देखें anti-clockwise direction में आप बढ़ते हुए चलें तो आप इस तरीके से इसे triangle को जब आप represent करेंगे तो ऐसे represent करेंगे अब एक तरीका हमारा ये भी है इंधोवें ट्रेंगिल के लिए कि इस triangle के according lead 2 की potential जो भी हमें मिलते है lead 1 और lead 3 की sum के बराबर होती है तो जब हम इसे real में जब यहाँ जितने भी मिलने वाले differences हैं उसको जब हम open करते हैं तो left arm minus right arm 1 के लिए होगा आप समझ सकते हैं अगर image को आपने देखा होगा तो उसको recall करें lead 3 के लिए left foot minus left arm था और ultimately जो हमारा result मिलता है lead 2 के लिए वो left foot minus right arm होता है तो यह एक derivation जो हमारे equation का हुआ है वो तभी संभव था जब इनका resultant potential overall 0 हो तभी यह इस तरीके का equation हम prove कर सकते हैं तो ultimately हम लोगों ने समझा इन्थोवेंट triangle के बारे में और यहाँ पर मिलने वाले results के बारे में चलिए ECG paper के बारे में चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ECG के paper पर किस तरीके से recording होती है और उसे कैसे समझा जा सकता है